हेलो बच्चों, न्यू लाइट के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। प्यारे बच्चों, मैं विक्रम चक्रवर्ती आज आपके समक्ष लेकर के हाजिर हुआ हूँ 10 का दम का सेशन। और प्यारे बच्चों, आज हम लोग का पेपर है BIOTOPIC TEST 12, जो कि 15 फरवरी 2023 को हमारे इंस्टीट्यूट की तरफ से ऑनलाइन ऑफलाइन मोड दोनों में कंडक्ट हुआ था। पेपर काफ़ी ठीक था और आप सभी ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। और सबसे पहले तो पेपर को बनाने वाले अपने सीनियर साथी वीर सिंह राजपूत सर को देना चाहूँगा, जिन्होंने काफ़ी मेहनत की है इस पेपर पर, और उनकी मेहनत और कोशिश का ही परिणाम है कि आज के सवाल में शायद मैं आप लोगों को सिखा पाऊँ। और पेपर डिस्कस करने वाले हमारे सीनियर साथियों को भी विशेष धन्यवाद देना चाहूँगा, जिन्होंने अपने सेशन में बहुत सी बारीकियाँ और बहुत सी ऐसी बातें सिखाई हैं जिससे आपकी तैयारी को और बेटर मिले। पेपर में बढ़ चढ़ के हिस्सा लीजिए और इसी के सेशन के साथ, सेशन के साथ हम लोग शुरू करते हैं पढ़ने का अधिकार सभी को और डॉक्टर बनने का अधिकार सभी को। ये हमारे डायरेक्टर सर का लोगो। इसके बाद आप देख सकते हैं ये 10 का दम का सेशन, ठीक। और ये रहा पहला क्वेश्चन आपके सामने। Given below are two statement. Statement 1, in mung bean resistant to yellow mosaic virus and powdery mildew were induced by mutation. अब देखिए दो तरीके, आपको मालूम था कि जो ट्रेडिशनल, जो ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन, हाइब्रिडाइजेशन ऑफ ब्रीडिंग थी, ठीक, वो ट्रेडिशनल थी। हमारे पास जितने कैरेक्टर्स के, बात को समझिए, जिन कैरेक्टर्स के जीन थे, हम जैसे सपोज हमारे पास दो पौधे हैं, उनके पास कुछ जीन हैं, हम उतनी ही जीनों को मिक्स कर पाएँगे। और ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन में डिजायरेबल अनडिजायरेबल दोनों ही मिक्स होते थे। हो सकता हो कुछ कॉम्बिनेशन हमारी अन-, ए, इच्छाओं के अनुरूप बना, कुछ नहीं बना। लेकिन समस्या ये है कि जीन तो लिमिटेड है। पहली समस्या भाई, जीन तो लिमिटेड है, ठीक। और आपको मालूम है कि सीक्वेंस, जो जीन का सीक्वेंस होता है वही प्रोटीन वही फंक्शन डिसाइड करता है। तो अगर हम इस जीन के सीक्वेंस को थोड़ा बहुत चेंज करें तो हो सकता हो हमारी इच्छाओं के अनुरूप कोई कैरेक्टर वाला कॉम्बिनेशन या जेनेटिक सेटअप हमें मिल जाए। और आपको पता है कि जीन के चे-, जीन में या डीएनए में चेंज होना ही म्यूटेशन है। तो ये म्यूटेशन नेचुरल भी हो सकता है, आर्टिफिशियल भी हो सकता है। आर्टिफिशियली मैन मेड करता है और उसको करने के लिए म्यूटाजेन होते हैं। और ये म्यूटाजेन हो सकते हैं रेडिएशंस, जैसे कि यूवी रेज, गामा रेज। और आपकी बुक में गामा रेज का इस्तेमाल किया गया है प्लांट सेल म्यूटेशन करने के लिए। तो हुआ ये कि इस मूंग बीन में कोई रेजिस्टेंस नहीं था और हमने इस पर म्यूटेशन कर करके इसके अनुरूप, इस बीमारी के अनुरूप हमने अपना जेनेटिक सेटअप तैयार किया बाई म्यूटेशन। और जब ये कॉम्बिनेशन हमें मिल गया तो फिर हाइब्रिडाइजेशन प्रोसेस से इसकी कल्टीवेशन और पौधों की पैदावार हम करने लगे। तो इसलिए ये सही है, ठीक। अब एक समस्या, जीन तो बड़े लिमिटेड है। मान लीजिए ये एक शहर का, आपको अपने से अनुभव देखिए, एक गांव में खेत में काम करने वाले, अ, लड़के की फिजियोलॉजी और हमारी फिजियोलॉजी में ज़मीन आसमान का अंतर है। वो सूखा बाढ़, मतलब वो सूखा सा मतलब, मतलब प्यासा है या उसको भूख कम लगती है, मेहनती है, ऐसा कई चीज़ें हैं। तो बहुत से कैरेक्टर एडवर्स कंडीशन में वो लड़का जो गांव में मेहनत कर रहा है, काम कर रहा है, पढ़ भी रहा है, वो सर्वाइव कर जाता है। लेकिन शहर में बहुत से लोग बिना एसी के नहीं रह पाते हैं, कहते हैं मुझे नींद नहीं आती बिना एसी के। समझ रहे हैं आप लोग। तो ये कंडीशन, दूसरी कंडीशन ये आई कि जो एबल मॉस्कस, एबल मॉस्कस की वैरायटी थी, ठीक है, एबेल मॉस्कस, ठीक, जिसे आप एक भिंडी का ये स्पीसीज है, ठीक। तो हुआ ये था कि इसमें कुछ कैरेक्टर्स की कमी थी, ये मतलब जो एडवर्स कंडीशन होते थे उसके प्रति ये रेजिस्टेंस नहीं था, तो इसकी एक वाइल्ड रिलेटिव से हमने उसके वाइल्ड रिलेटिव्स में उस एडवर्स कंडीशन के प्रति रेजिस्टेंस था, तो उसके जीन को लाके हमने इसके अंदर इंट्रोड्यूस किया। तो ये क्या है कि वाइल्ड रिलेटिव से, इसी स्पीसीज की वाइल्ड से आपने जीन को ट्रांसफर करके एक नया कॉम्बिनेशन बनाया जिसको आपने परभनी क्रांति का नाम दिया है। तो ये क्या है, जीन ट्रांसफर का प्रोसेस है। क्यों ऐसा कर रहे हैं? क्योंकि जीन लिमिटेड होते हैं और जीन, जीन लिमिटेड हैं और जीन आप बना नहीं सकते, आप चेंज कर सकते हैं बाय म्यूटेशन या उसके किसी वाइल्ड रिलेटिव से लाकर डाल सकते हैं। तो ये जीन ट्रांसफर का वाइल्ड, तो ये म्यूटेशन से नहीं किया गया था, इसलिए ये गड़बड़ है भाई। तो resistance to yellow mosaic virus in Abelmoschus is occur by mutation नहीं, ये म्यूटेशन नहीं किया गया था, इसके वाइल्ड रिलेटिव से जीन को लाके इसमें डाला गया और फिर एक नया कॉम्बिनेशन बना जिसे परभनी क्रांति के नाम से आते हैं, और ये येलो मोज़ेक वायरस के रेजिस्टेंस हो गया। तो इसके प्रति रेजिस्टेंस होना एक कैरेक्टर है, और कैरेक्टर आता है जीन से, और जीन कहाँ से आया, इसके वाइल्ड से आया है। तो इसलिए पहला सही है, दूसरा गलत है, आपका आंसर सेकेंड। ठीक, अब लिखा कि certain bacteria which grow aerobically on cellulose, आपको पता है कि ये जो बैक्टीरिया है ये मिथेनोजेन था, क्या था भाई ये मिथेनोजेन, और ये एरोबिकली नहीं था, ये एन एरोबिक बैक्टीरिया है। और आपको पता है मिथेनोजेन एक प्रकार का आर्की बैक्टीरिया है, ठीक, और ये मीथेन CO2 और H2O produce करता है, ये यहाँ तक सही है, लेकिन वहाँ गड़बड़ है कि एरोबिक नहीं होता। अब इन एरेशन टैंक, आपको पता है कि भाई एरेशन टैंक में जो कुछ भी होगा वो सब एरोबिकली ही चलेगा, और माइक्रोब्स भी क्या होंगे, एरोबिक होंगे, तो ये भी गलत है, ठीक, ये दोनों सेंटेंस गलत है। सीधी सी बात है, आपको क्वेश्चन के पहली लाइन में ही पकड़ लेना चाहिए था कि जब आप एरेशन टैंक की बात कर रहे हो तो जो भी माइक्रोब होंगे वो एरोबिकली काम करेंगे, एनारोबिक की तो बात ही नहीं है। मान लीजिए आपको नहीं पता था कि एरोबिकली है कि एनारोबिक, बात ही खत्म। भाई जब हम कह रहे हैं कि एरेशन टैंक में सारा काम जो होगा एरोबिक होगा, और जब ये विगोरस ग्रोथ होता है ना तो ये बनता है फ्लोक्स, और ये क्या होते हैं, बैक्टीरिया और फंगल फिलामेंट के मासेस होते हैं, ये थ्रेड लाइक हो जाता है ऐसे ऐसे, ठीक है। तो फ्लोक्स, ये vigorous growth of useful aerobic microbe that is flocs, ठीक है, ठीक। तो ये फ्लोक्स बनता है, ये बैक्टीरिया और फंगल फिलामेंट के मासेस नेटवर्क बन जाते हैं, दैट इज फर्स्ट आंसर। अब देखिए read the following statement find the correct statement, correct आपसे पूछा गया है। अब देखिए vomiting reflex action control by vomit centre, यहां तक तो ठीक है, लेकिन भाई ये मेडुला से होता है, ठीक, मेडुला या मेडुला ऑब्लोंगेटा, और ये एक प्रकार का इनवॉलेंट्री प्रोसेस है, इनवॉलेंट्री है, ठीक। और आप अपनी जब से आप दुनिया कहीं बनी है, फिल्मों में कोई डायलॉग सुनते होंगे, मैं खाना नहीं खाऊंगा, मुझे खाना अच्छा नहीं लगा, मैं उठा के फेंक दूंगा, ये वो, लेकिन कभी आपने ये नहीं सुना होगा कि मैं खा के उल्टी कर दूंगा। क्यों? क्योंकि उल्टी करना अपनी इच्छाओं के अनुरूप नहीं है, ये हमारा कॉन्शियस माइंड नहीं कराता है। हम ऐच्छिक क्रियाओं के, जो हमारी ऐच्छिक क्रिया होती है, मेरे हाथ का चलना, मैं पढ़ा रहा हूँ, ये मेरी ऐच्छिक क्रिया वॉलंटरी प्रोसेस है, और जो इनवॉलंटरी प्रोसेस होता है उस पर मेरा कंट्रोल नहीं है। मैं हाथ ऐसे कर रहा हूँ, मैं हाथ ऐसे कर रहा हूँ, लेकिन मैं इंटेस्टाइन को ऊपर नीचे नहीं कर सकता, मैं फेफड़े को बाहर ला के अंदर नहीं डाल सकता, इंटेस्टाइन को नहीं कर सकता, हार्ट को नहीं निकाल सकता। बात को समझिए। इसलिए ये हाइपोथैलेमस में मेडुला ऑब्लांगेटा है। इसलिए आपने कभी भी बोलचाल की भाषा में, फिल्मों में कभी सुना नहीं होगा कि मैं खा के भी उल्टी करने वाला हूँ। क्यों? क्योंकि वो उसकी इच्छा होती है और इच्छाओं पर वॉलंटरी नहीं डिसाइड करती। बात को समझिए। तो ये मेडुला ऑब्लांगेटा इनवॉलंटरी प्रोसेस होता है और ये वोमिट, और इसमें स्टमक का कंटेंट बाहर आता है। बात को समझिए, खाने में कई चीजें होती हैं, इंटेस्टाइन का कंटेंट, स्टमक का कंटेंट, तो ये स्टमक का कंटेंट बाहर आता है, तो ये गलत हो गया सेंटेंस। अब लिखा जॉन्डिस, अब जॉन्डिस कुछ नहीं है, ये डाइजेस्टिव सिस्टम का डिसऑर्डर है। पहली बात ये आपका पीवाईक्यू है, डाइजेस्टिव सिस्टम का पी का डिसऑर्डर है और ये लीवर के मल फंक्शनिंग से होता है। लीवर के मल फंक्शनिंग, कई बार ये अच्छे एग्जाम से मिलेगा, लीवर के मल फंक्शनिंग। और ये क्यों होता है? बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन, ये जो पिगमेंट होते हैं इनके डिपोजिशन से नेल्स में, आईज में। तो ये जो लिखा ना बाइल साल्ट, ये गलत है, और बाइल साल्ट का हेल्प डाइजेशन में है, इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट में है, फैट डाइजेशन में है, तो ये सेंटेंस गलत हो गया। अभी in constipation the faeces are retained within in colon as a bowel movement occur. ये तो कॉन्स्टिपेशन की पूरी लाइन जो आपकी बुक में डाइजेशन का डिसऑर्डर दिया हुआ है वहां पर ये सेंटेंस प्रॉपरली लिखा हुआ है, इसमें तो कोई शक नहीं। तो हमें तो केवल सी सही दिख रहा, करेक्ट पूछा गया है, this only C, that is second answer. बात को समझिए, ये आपको डाइजेस्टिव सिस्टम के जहाँ पे चैप्टर खत्म हुआ है वहां पर ये उनके अलग-अलग, अ, डिसऑर्डर जो उनके हैं, जॉइंटिस है, डिसऑर्डर है, डायरिया, उनके सिम्टम्स लिखे हुए हैं क्या होते हैं, तो ये लाइन ही पूरी की पूरी लिखी हुई है। थर्ड आंसर, आंसर सेकेंड। अब देखिए given below are two statement, large holes in Swiss cheese. अब देखिए चीज क्या होता है, ये फर्मेंटेड प्रोडक्ट है, पहली बात क्या है भाई, ये, ये फर्मेंटेड प्रोडक्ट। अब फर्मेंटेड प्रोडक्ट है तो फर्मेंट करने वाले कुछ माइक्रोब्स होंगे फर्मेंट। अब आपकी बुक में दो प्रकार के चीज लिखे हुए, एक स्विस चीज लिखा हुआ है, ठीक, और एक लिखा रॉकफर्ड चीज। दो प्रकार के चीज आपके बुक में दिए, रॉकफर्ड चीज। और ये स्विस चीज जो है ये प्रोपियोनी बैक्टीरियम सार्मेनाई, प्रोपियोनी बैक्टीरिया, ये बैक्टीरिया था पहली बात। और इसमें क्या था, एक स्पेसिफिक फ्लेवर आता था, फ्लेवर, ठीक, और क्यों, ड्यू टू एक फंगस की वजह से, एक फंगस के फर्मेंट होने की वजह से इसमें स्पेसिफिक फ्लेवर आता था। तो ये जो स्विस चीज में लार्ज होल है ये बाई ईस्ट नहीं है, ये बाई बैक्टीरिया है, इसलिए ये सेंटेंस गलत है।
और आपकी बुक पे जहां पर वायरस के तीन डायग्राम बने हुए हैं, एडिनो वायरस का और बैक्टीरियोफेज का, वहां पर आप देखिए उसके नीचे लिखा हुआ है कि एडिनो वायरस का रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, ये सही लिखा है। तो पहला गलत है, दूसरा सही है, थर्ड आंसर। इसमें कुछ नहीं करना। तो एडिनो वायरस का रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन जो आपकी बुक में डायग्राम बना हुआ है जहां पर एच बैक्टीरियोफेज का, वहां पर आप देखेंगे उसकी कॉलम में लिखा हुआ है कि एडिनो वायरस का रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, तो ये गलत है और ये सही है, थर्ड आंसर। आप देखिए फुल पोटेंशियल। अब देखिए एक समस्या पेनिसिलिन, ये है क्या? पहला सवाल सर, ये तो सर एंटीबायोटिक है, किससे निकला था? पेनिसिलियम नोटेटम। सर जी ये है क्या? एक प्रकार का फंजाई है। लेकिन कमाल की बात देखिए, जिस पर एक्सपेरिमेंट कर रहे थे वो बैक्टीरिया था, स्टेफिलोकोकाई की। हुआ क्या था कि ये स्टेफिलोकोकाई की बैक्टीरिया थी और इसके अनुवास्ट कल्चर जो था उसके आसपास ये फंगस ग्रो नहीं कर रहा था। तो वैज्ञानिक जो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग थे उनको लगा कि इस फंगस जो पेन-, पेनिसिलियम नोटेटम है ये क्यों न, इस, इसके आसपास बैक्टीरिया क्यों नहीं ग्रो कर रहा है। जैसे ये मान लीजिए स्टेफिलो, ये आपका पेनिसिलियम नोटेटम है मान लीजिए, और ढेर सारा ये ग्रो कर रहा है, तो इसके आसपास ये बैक्टीरिया जो है आपका स्टेफिलोकोकाई ये ग्रो नहीं कर रहा है। इसका मतलब ये कुछ ऐसा केमिकल निकाल रहा होगा जिससे इसकी ग्रोथ हिंडर्ड हो रही है या रिटार्ड हो रही है। तो बाद में उसी को देखा गया तो ये एंटीबायोटिक पेनिसिलिन, लेकिन इसका फुल पोटेंशियल जो दो साइंटिस्टों की वजह से पता चला वो थे अर्नेस्ट चेन, अर्नेस्ट चेन और हावर्ड फ्लोरे। ये वो दो साइंटिस्ट थे जिन्होंने इसके फुल पोटेंशियल, इसकी एक्टिवनेस को बारे में दुनिया को बताया। और बाद में 1945 में इन तीनों साइंटिस्टों को कंबाइनली एक साथ नोबेल प्राइज का पुरस्कार दिया गया। तो कमाल की बात देखिए क्वेश्चन में क्या गड़बड़ है, अर्नेस्ट चेन है तो मतलब इनका नाम गड़बड़ लिखा है और हावर्ड फ्लोरे है, इसलिए इसका आंसर नन ऑफ these है। बहुत से बच्चों गलत क्यों हुआ, क्योंकि उन्हें केवल अर्नेस्ट याद रहता, आगे का याद ही नहीं था, नाम सही नहीं लिखा भाई, ठीक है। तो अर्नेस्ट चेन और हावर्ड फ्लोरे, तो ये तीनों साइंटिस्टों को 1945 एक साथ नोबेल प्राइज दिया गया था, ये आपकी बुक में लिखा है। अब देखिए which one of following not a part of renal pyramid. अब देखिए किडनी पहली समस्या, ठीक, किडनी। अब किडनी को एनाटॉमिकली दो भागों में सबसे पहले बांटते हैं, कॉर्टेक्स और एक मेडुला, ठीक। और ये मेडुला जो होते हैं छोटे-छोटे कोनिकल मासेस के रूप में, that is medullary pyramid, medullary pyramid के रूप में डिफरेंशिएट होते हैं, आपकी बुक में लिखा है ऐसा, बात को समझिए मैं क्या बता रहा हूं। ये मेडुला जो होते हैं मेडुलरी पिरामिड के रूप में, मासेस के रूप में डिफरेंशिएट हैं, जिन्हें आप अपने रीनल पिरामिड के नाम से जानते हैं।
ठीक, तो हम ये कह सकते हैं कि रीनल पिरामिड जो है ये मेडुला का पार्ट है, और इन दोनों में इनके स्पेसिफिक कुछ पार्ट होते हैं। इसमें पीसीटी होता है, इसमें डीसीटी होता है सर जी, ठीक, पीसीटी डीसीटी, इसमें बोमेन्स कैप्सूल आता है, ठीक, बोमेन्स कैप्सूल, और इसमें क्या आता है सर जी, हेनले लूप। पहली बात हेनले लूप आता है, पेरी ट्यूबुलर कैपिलरी जो आगे चल के वासा रेक्टा बन जाती है, ये आपको पता होना चाहिए, और कलेक्टिंग डक्ट, ठीक, कलेक्टिंग डक्ट, इतने पार्ट इसमें हैं, इतने पार्ट। अब आपसे पूछ रहे हैं कौन सा पार्ट रीनल पिरामिड का पार्ट नहीं है, तो पहली बात तो अब पीसीटी का फुल फॉर्म क्या है, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। डीसीटी का फुल फॉर्म है डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, तो इसका मतलब कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल जो है रीनल कार्टेक्स का पार्ट है, रीनल पिरामिड का नहीं, इसलिए ये गलत है, आंसर थर्ड। बात को समझिए, रीनल पिरामिड से बच्चे रिलेट नहीं कर पाए, इसका क्या मतलब है, मेडुला जो होता है वो कोनिकल मासेस के रूप में डिफरेंशिएट, जिसे हम लोग पिरामिड के नाम से जानते हैं, और फिर ये पिरामिड को हम रीनल पिरामिड के नाम से जानते हैं। तो इतने पार्ट आपके मेडुला या रीनल पिरामिड में होंगे और उतने पार्ट आपके रीनल कार्टेक्स में होंगे, इसलिए आपका आंसर थर्ड आ गया। Read the following events of blood clotting and choose correct in option. अब देखिए आपकी बुक में लिखा है कि जो ब्लड क्लॉटिंग होता है ना, ब्लड क्लॉटिंग ये कैस्केड प्रोसेस है। कैस्केड प्रोसेस मतलब so many kind of multiple factors affect simultaneously, then blood clotting process will be seen appear. मैं क्या बता, कई सारे फैक्टर एक साथ काम करते हैं और सीक्वेंस में काम करते हैं, हर एक फैक्टर दूसरे फैक्टर से इंटररिलेट होता है, तो कैस्केड, और इसमें तेरह फैक्टर काम करते हैं, ये आपको पता ही है, ठीक। अब देखिए सबसे पहला आता है नाम थ्रोम्बोप्लास्टिन, मतलब होते तो बहुत हैं लेकिन इन चारों में आपको सीक्वेंस निकालना था। सबसे पहले आपका थ्रोम्बोप्लास्टिन फॉर्मेशन और conversion of prothrombin to prothrombin. क्यों? क्योंकि थ्रोम्बिन ही फाइब्रिनोजेन को फाइब्रिन में कन्वर्ट करेगा, मतलब पहले ये होगा तब ये रिएक्शन होगी, तो इसका मतलब ये आएगा फिर थर्ड, ठीक। और उसके बाद फाइब्रिन को, अब जब थ्रोम्बिन बनेगा तो फाइब्रिनोजेन को फाइब्रिन में कन्वर्ट करेगा, तो उसके बाद आएगा फर्स्ट, और उसके बाद तो आपको दिख ही रहा कि ब्लड क्लॉट करेगा। और ये सारे फैक्टर जो होते हैं हमारे ब्लड में वो इनएक्टिव फॉर्म में रहते हैं। क्यों? क्योंकि नॉर्मली ब्लड क्लॉटिंग करने की आवश्यकता नहीं होती, अगर ब्लड वेसल्स में ब्लड क्लॉट कर गया तो आदमी की डेथ हो जाएगी, इसीलिए सब के सब इनएक्टिव फॉर्म में, प्रोथ्रोम्बिन इनएक्टिव है, फाइब्रिनोजेन इनएक्टिव है, तो इसके बाद इसका नंबर आएगा, तो ये आपका आंसर फर्स्ट हमें दिख रहा है। Given below are two statement, one is labelled as assertion A और लिखा कि जेजीए प्ले। अब देखिए क्या लिखा, जेजीए प्ले। अब ये जेजीए क्या है सर जी? जक्स्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस, ये इसका नाम है। और इसमें एक सेल होती है जेजी सेल, ये क्या निकालती है? रेनिन। ये डबल एन वाला क्या होता है भाई? ये आपका हार्मोन होता है। अब ये रेनिन का काम होता है एंजियो टेंसिनोजेन को, एंजियो टेंसिन में कन्वर्ट करना। तो लिखा कि JGA play complex regulatory role on the head. क्यों कॉम्प्लेक्स रोल प्ले करती है? क्योंकि ये रेनिन ही होता है जो रास मैकेनिज्म का एक पार्ट है। क्या लिखा? रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरॉन सिस्टम। अब ये एंजियोटेंसिन काम करेगा मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स पर, जिससे वहां से एल्डोस्टेरॉन निकलेगा, तो ये कॉम्प्लेक्स रोल प्ले करता है, ये बिल्कुल सही है किडनी पर। और fall in GFR can activate the J renin angio, नहीं, मैं बोल रहा हूं कि जेजी सेल से क्या निकलेगा? रेनिन, ठीक है, जेजी सेल से रेनिन निकलता है, इसलिए गलत है भाई। तो पहला सही है, दूसरा गलत है। इसमें क्यों लिखा कि JGA play complex regulatory role on kidney, क्योंकि ये रेनिन अकेला हार्मोन नहीं है, ये पूरे रास मैकेनिज्म का पार्ट है। और फिर ए फॉल इन जीएफआर, जब जीएफआर घटता है, देखिए जब जीएफआर घटेगा तो ये रॉस मैकेनिज्म एक्टिवेट होगा, ठीक। और जब जीएफआर बहुत हाई हो जाता है तो उसे घटाने के लिए एएनएफ निकलता है राइट ऑरिकल से भाई, ये पेप्टाइड हार्मोन है। तो रास मैकेनिज्म और एएनएफ एक दूसरे के एंटागोनिस्टिक होते हैं। अब लिखा which of the following secrete gastric acid stomach. अब देखिए स्टमक में आपको पता है कि स्टमक में गैस्ट्रिक ग्लैंड होती है और इस गैस्ट्रिक ग्लैंड में बहुत प्रकार के सेल होते हैं, उनमें से एक का नाम है पेप्टिक सेल, इसी का दूसरा नाम है चीफ सेल, इसी का तीसरा नाम है जाइमोजेन सेल, ठीक। और एक सेल का नाम था पेराइटल सेल, इसी का दूसरा नाम है ऑक्सिंटिक सेल, ठीक। और एक सेल थी म्यूकस निकालने वाली, दैट इज म्यूकस सेल। तो इतने प्रकार के गैस्ट्रिक ग्लैंड में सेल होते हैं। इनका काम था पेप्सिनोजेन को रिलीज कर, सिक्रेट करना, पेप्सिनोजेन और प्रोरेनिन को निकालना, ठीक। और इसका काम है एचसीएल और कैस्टल इंट्रिंसिक फैक्टर को रिलीज करना, ठीक है। तो अब ये एचसीएल की रिक्वायरमेंट होती है इस पेप्सिनोजेन को, ठीक है, पेप्सिनोजेन को पेप्सिन में कन्वर्ट करने के लिए, ठीक, और प्रोरेनिन को रेनिन में बदलने के लिए, ठीक, इस एचसीएल का। इसका मतलब कि which of the following secrete gastric acid, आपसे क्वेश्चन कन्वर्जन नहीं पूछा गया, आपसे पूछा गैस्ट्रिक एसिड कौन निकालता है, तो या तो पेराइटल सेल ऑप्शन में हो मिलना चाहिए या ऑक्सिंटिक सेल, तो मैं पहला ही ऑप्शन मिल गया ऑप्शन फर्स्ट। तो गैस्ट्रिक एसिड या एचसीएल निकालने वाली सेल का नाम पेराइटल सेल या ऑक्सिंटिक सेल, और ये दोनों जो हैं वो पेप्सिनोजन निकालेंगे, मैंने आपको बता दिया। अब देखिए an enzyme secreted by the peptic cell is convert into an active enzyme by, अब देखिए अभी मैंने बताया कि ये पेप्टिक सेल को ही आप जाइमोजन सेल कहते थे या चीफ सेल कह सकते हैं, ठीक, जिससे कौन सा एंजाइम निकलता है, पेप्सिनोजन या प्रोरेनिन।
ठीक, पेप्सिनोजेन या प्रोरेनिन, और ये बदलेगा पेप्सिन में और ये बदलेगा रेनिन में, किसकी मदद से? HCl की मदद से। तो ये पूछना चाहते हैं कि an enzyme secreted by the pepsic, uh, peptic cell is converted into active enzyme by hydrochloric acid. ठीक, और ये मैंने बताया कि और ये HCl निकालने वाली सेल ऑक्सिंटिक सेल या पेराइटल सेल। ठीक, तो क्वेश्चन ये पिछला वाला ये दोनों एक ही थे भाई, दोनों का सोल्यूशन एक ही है, बात को समझिए। और एंटेरोकाइनेज और ट्रिप्सिनोजन, भाई एंटेरोकाइनेज तो आपको पता ही है कि ये ट्रिप्सिनोजेन, ट्रिप्सिनोजेन को ट्रिप्सिन में कन्वर्ट करता है, ठीक है, ट्रिप्सिन ट्रिप्सिन करता है एंटेरोकाइनेज, आपको पता होना चाहिए। तो फर्स्ट आंसर। ठीक, तो प्यारे बच्चों मेरा सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। टेस्ट में बढ़ चढ़ के हिस्सा लीजिए पहली बात, और जैसे ही जो मिस्टेक हो एक कॉपी में नोट करिए कि ये गलतियां, कंसेप्ट को नोट कर लीजिए, जो लाइन बाय लाइन क्वेश्चन उसको वहीं सॉल्व कर लीजिए। पेपर ही पर्याप्त है आपके सिलेक्शन के लिए, क्योंकि पेपर लगाने से आपका अप्रोच, आपका स्किल डेवलपमेंट, आपकी एनसीईआरटी की लाइन, आपके कन्फ्यूजन्स सब कुछ दूर होते हैं। आप एनसीईआरटी बुक को 5 बार पढ़ेंगे लेकिन शायद फिर भी आपका कन्फ्यूजन बना रहे, लेकिन 5 बार अगर आपने पेपर लगा लिया तो जितने सवाल हैं उतना तैयार हो ही जाएगा और उसके आसपास भी तैयार, उसको सोचिए उसके बारे में। Thank you for watching the video, और चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें भाई। Okay, thank you for, bye bye.